Outstanding Player है, यार, कस्ण से रोईष शर्मा Outstanding Player है, यह मैं पहले भी कह चुकों के मेरा फेवरिट प्लेरो में से यह एक player है, जब यह चलता है ना, कस्ण से इतना जबरदस दिल करता है इस मंदे को देखने का, मज़ा आएता है, मैं आपको सही बतार हुँ, पीवी के सामने से गटन यह अन्ट विद गाना गीया है इंडिया अफ़ानिस्तार की बारे में इंडिया नफ डिवा स्कॉड खेड़ी आउट लेकिन इसकी बात इंडिया इंडिया आया इसना स्मूथ थे वो लोग जना पिछ पे कि 273 आराम से चेस कर लिया है सिर्फ दो खिलाड़ी आउट रोही चर्मा ने पूरी पीम का जो बोच था वे अपने कांदों पे लिया आज उन्हों ने बड़ा वर्ल्ड रिकार्ड बेस चैट किया है प्रफॉर्मस दिखा यह रोई चर्मा ने कल मतब उसकी तो वोई तारी भी नहीं है बट अब वो आरे हमारे सामने जब वो मारे सामने आएंगे तो उमारे लेजन्स की कापे टांग रहें गए इसको आउट कैसे करें इसको पकड़ें कैसे यह तो असन अली और शदाब को दे अगर कप्तान बॉलर है तो विक्टे लेगा तो टीम का सारा होसला बुलांद हो जाता है और उनकी बारे में पड़ी अच्छी निउस है इसलिए के बात सुनते हैं क्लोजली काम करते हैं हर प्लेयर के साथ उनकी इसरत है डगाउट में और टीम के लिए खिलते हैं और जब दोस्तों स्वागत आपका हिंद निउस्ट्यू में दोस्तों इंडिया अफगनिस्तान के मैच में रोहित सर्मा ने क्या धमाकेदार बैटिंग की है वही 131 रन बढ़ाए 84 बोल में और इसी के साथ ही रोहित सर्मा ने वर्ल्ड कप में रिकोर्ड अपने नाम कर लिया है त 63 बोल में रोहित सर्मा ने शोरन पूरे कर दिये उससे पहले ये वर्ल्ड रिकोर्ड जो था कपिल देव के नाम था जिसमें उन्होंने 72 बोल्स में 100 जो है कंप्लीट किये थे तो फास्टेस्ट रन बनाने वाले रोहित सर्मा वर्ल्ड की नंबर वन प्लेयर हो गए है और मैं पूरी दुनिया में में रुष सर्मा की चरचा हो रही है क्योंकि किठ इतियास में स्रथने वाले पलेयर बन गए है वही पाकिस्तान को अब रोहित सर्मा की जब फोर्म देखी है तो अब पकिस्तान की तो चोप्य वाला है और 14 October को मेंच होने माला है और रोईट शर्मा इसी Form में रहे तो भई पाकिस्तान की टांगे फिर से कैमिशे थो देखना ना हुझा हुना लेकिन इसी Form में रहे दौभार फिर संचूरी ठोकेंगे और वाई पाकिस्तान की हालत अब ही से खराब होने लगी है पाकिस्तान में बड़ी चर्चा है इसकी रोई छर्मलड चले तो चल लेकल वीडियो को शुरू करते अगर इसी फर्म होई है इसी बैटिंग तो मारा क्या बनेगा बात यह के प्ढ़र रहे हैं आप जीफ के पहले खुद बैटिंग करें पाई इन पेट्ट पे या इंडिया की जितने प्यमैचिस हो रहे हैं ज्यादा तर ऐसी पिच्छ बंड रही है जस पर दॉन चेस करने है वहाइब इंडिया को बैटिंग कर सुप है बैए पर दि उप AHR 큰 आौक Wars एक मौका ओता कि इसा क logistics करने हैं लेकिन जब आपिडिया के खिलाफ으 17油र्ज कर रहें या तो पहले बैटिंग करे आपने स्वyas से टॉस जीत के बैटिंग की कि बहुत जबरदस बैटिंग भी गड़ है या तो फिर इंडिया की जो बैटिंग लाइनप उसके खलाफ रस तो करो अगर 272 दे रहे हो तो पीनेट है वो तो पीनेट है जो के नजर भी आया आउटस्टेंडिंग प्लेर है यार कस्म से रोईश हुआ आपने से हडने का दिल नहीं कर तास साह कर चुक है व MILD cup में आज का 100 00S जो ऑर च्ष्टेई यदिध झेया खरते की है डोनों केप्टन है और केनशी भी एक स्क्र epidتन होनी जरूरी है का थेसकार मैर देख बहुरह कर को तर जक्ते के लिए रोहिज शर्मा भी इस तीज में टार्गेट हो रहे थे लेकिन उन्हों ने आज इस तीज को अपना सिक्योर कर लिया है और अच्छा टार्गेट बनाया और सेकंड लिए कि जहां कल रिज्वान और अब्दुलाश्पी की बाते हो जी थी वहां आज रोहिज शर्मा और बुमराह की काफी बाते हो रहे हैं कि उन्होंने बहुत जबर्दस परफॉर्मेंस दिया मगर मैं यह समझती हूं ठीक है कादिस आपको यह पॉइंट बड़ अच्छा था कि इंडिया ने जो है वह एक पीसफुल परफॉर्मेंस दिया है अफगानिस्तान के मतलब अग की होगी और अगर नहीं देखी तो बड़ी गलती ही होगी क्यूंकि आपका सबसे बड़ा कम जो जिसको आप कहते हैं आपका अपने उससे मुखाबला करना है तो आपको पता चल जाना चाहिए कि मुखालिफ टीम जो आपकी है वो किस हाल में और आपको अपनी चीज़े द combination बना लिया है आप जीत रहे हैं लेकिन आपका combination अभी भी आपका Best combination नहीं है अगर आप बाबर से पूछें कि अब आप मुतमेन है कि आपका ये Best Winning combination है तो बाबर भी ये कहेगा कि there are few things लेकिन अगर आप इंडिया से पूछें के हाला के उनका एक जबरदस किसम का बल्लेबाज most probably पाकिस्तान के अगेंस्ट मैच में available नहीं होगा I'm talking about शुमन गिल उसके बावजूद आप देखिए कि उनकी टीम की डेप्ट कितनी है कि वो कहां भी इस वक्त कड़े हुए मतलब उन्होंने अपना सब कुछ परफेक्ट कर लिया पाकिस्तान के जितने भी एक्स क्रिक्टर है वसीम, अक्रम, श्वेबहतर, मिस्बाउल हक, श्वेब मलिक, बाइजन सब ने जम जम के तरीफ किया रोईद छिर्मा की जम जम के क्योंके सब को पता है के राषिद हान चोंभी आप बाइजन, प्याटान की जो बालिंग लाइनप अबी, मैं भी यही बात करूँगा के अफगनिस्तान की बालिंग लाइन UP वह सीरी लंका से बहुत बेटर है लेकिन इंडिया ने छिस तरह चेस्टेस बापरों में और हमने कल जो है वो सिरी लंका जैसी ठकी वी बालिंग लाइन आपके हलाव भी मैच क्लोज जाके चेज किया है ठीक है आप अंदादा लगा लो इस टोना मिट में कप्तान सारे फ्रंट से लीड का रहे हैं सुवाए मेरे बापर गंटे के मेरा बापर तो बाइजन चोटे मो कार्ट टोड़ा है उसके बाद एरोई शर्मा इंटरनाशनल के रिकेंट में सबसे ज़्यादा च्छके मारने वाले प्लेयर वान गया और फास्टेस चार सो कुछ इनिंग में रोई शर्मा नाम का एक तोफान आया हुआ था जो तोफान अफवानस्तान का सब कुछ बहा के ले गया लेकिन आज जिस जिस टीम ने रोई शर्मा की बैटिंग देखी है ना जो इस वर्ल्ड कप में मौझूद हैं सारी टीम डर गई हैं यकीन माने आप सारी टीम डर गई हैं कि बाई साब आज तो यह सामने अफवानस्तान की टीम थी लेकिन इसके बाद हमारी बारी अभी रॉयच शर्मा के सामने ख्यलने के लिए जाने वाले हैं से बहले बात अलम थी लेकिन आप वह शर्मा इाज श्र humming में बहुत कमाल की फार मय हाचुकए और वह च्छुके लावा की आप बहुत अभात या आफ आज आप देखें के रोanut एस चार जो रिकार्ड से आप अपने नाम कर ली है सबसे पहले अगर देखा जाए तो रोईट शर्मा वर्ल्ड कप की हिस्ट्री में सबसे ज्यादा जो सेंस्री बनाने वाले पहले बल्लेबास बन गें अडिया थी और पिट आख़े बना लीï कि विखिव समय वेगंड मीचिन और है वोगिंठीय और Àींड्य आफगनिस्तान की मैच हिस वड़ा चोके मारे थे और चॉक्केट इतने ठोकेट तो अफगनिस्तान की तो भई रेल बना दी उनको तो पता ही नहीं था यह हो क्या रहा है और भई टीम इंडिया के सामने अफगानिस्तान की टीम खड़ी और यह सोच रहें कि दोस्टो बैतरन आरे कुनों ने बड़ी भारी सपोर बना दिया तो भई एक तो पहले टीम इंड अफटरन जो था वो कुछ खास नहीं था यहीं कर लिया इंडिया की टीम है फोलव में है और अभी ज्यादा स्कूर बनाने वाली पीचे हो गई है और तो इसके अंदर है कि जितना ज्यादा वह ईतना स्कूर बनाई अफगानिस्तान की टीम यहीं गलती गी थी पहले उन्ह अपने होचानल को सब्सक्राइब करना तो अगली वीडियों जल्दी मिलते हैं तब कर लिए जया हिंद जया वारत